हेलो फ्रेंड्स आज हम इस एपिसोड में इलिमेंटरी ड्राइंग एक्जाम का प्लेंड जोमेट्री का क्वेशन नमबर 16 उसमें का सब क्वेशन नमबर 2 स्वाल करने वाले हैं आज का यह क्वेशन इंग्लिश और हिंदी लैंगुज में एक्स्प्लेन होगा अगर वीडियो आपके समझ में आता है और आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर भी करना है प्लेन जोमेट्री का क्वेशन स्वाल करने के लिए आपके पास राउंडर इसे कमपास भी भूलते हैं स्केल और पेंसिल इन जोमेट्रिकल इंस्ट्रुमेंट किया हो शकता है आज हम इंग्लिश इंद्य और माराटी लैंग्विज में क्वेशन देखेंगे अपको स्क्रीन पर क्वेशन दिकाए दे रहा है उसका अच्छी तरह से अब्जर्वेशन करना है और उसे समझ लेना English Question Section 4 Circles and Polygons Example No.16 Sub Example No.2 To construct a regular heptagon with one of its side given Question Construct a regular heptagon with one of its side 4 cm long Hindi प्रश्न भी बाक्चाउता रुत्त और बहु भुच उधारन सोलवा सबुधारन No.2 दूसरा एक नियमित सब्त भुज की रचना करना जिसकी एक भुजा दिवी हो प्रश्न एक समसब्त भुज की रचना करना जिसकी एक भुजा की लंबाई 4 cm है मराटी प्रश्न चार सेंटीमिटर बाजव असनारा नेमित सब्त कुन काड़ा इस प्रकार से Question No.16 उसमें का सब Question No.2 को हमने English, Hindi और मराटी लेंग्विज में देखा है अब इसे हम स्वाल करेंगे बच्चो, Question में देगए अनुसार, 4 cm जिसकी साइड है, जिसकी भुजा 4 cm है ऐसा हमें Heptagon सब्त कुन निकालना है, उसके लिए यहाँ पर हमें एक Baseline निकालना है, 4 cm long इसे नाम देना है A, B, जैसे हमने पंचकुन, Pentagon को ड्रॉ किया है वही Method, वही Process यहाँ पर यूज करना है अब हमें AB Line के दो Equal Part बनाने हैं, Bicek बनाने हैं, यहाँ पर एक Perpendicular निकालना है उसके लिए Compass का Rounder का Steel वाला Point यह Point पर रखकर Compass में हमें Approximately Distance लेना है और एक उपर वाले हिससे पर और एक नीचे वाले हिससे पर Arc बनाना है उसके बाद उसी Distance से, उसी Radius से इन दोनों Arc पर और दो Arc बनाने हैं दोनों Arc एक दूसरे को यहाँ पर Cross हुए हैं, वहाँ पर Point लेना है यह Point यह Arc लाइन बहुती केरफुली लेना है, हर Step स्टार्ट से केरफुली करना है उसके बाद ही आपका Example आपको Easily Soul होगा यह जो Perpendicular की Line है, इसे जादा उपर तक Draw करना है इस प्रकार से उसके बाद यहाँ पर एक नाम देना है P, क्योंकि इस Perpendicular ने AB Line को यहाँ पर Cross किया है वह AB Line का Center Point हो गया, उसके बाद यहाँ पर एक Semi Circle, Hub Circle निकालना है P पर Compass का स्टील वाला Point रखना है, Compass में P, A इतना Distance लेना है यहाँ पर एक Semi Circle, Hub Circle की चना है इस प्रकार से, उसके बाद जैसे हमने Pentagon में यहाँ पर 4 नंबर और 6 नंबर का Point ले आता उसी प्रकार से यहाँ पर Process होगा इस Semi Circle ने perpendicular को यहाँ पर Cross किया है, यहाँ पर Point मिला है 4 उसके बाद यह पर Compass का स्टील वाला Point रखकर, Compass में P, A distance लेकर, Radius लेकर यहाँ पर एक Arc बनाया उस Arc ने इस perpendicular कर यहाँ पर Cross किया, इसको नंबर देना है 6 नाम देना है 6, उसके बाद 4-6 इसके दो Equal Part बनाने है, इस प्रकार से Compass में जो Distance लिया है, वो 4-6 के हफ से तोड़ा ज्यादा Approximately लिया है, उसी Distance से इंपर 6 नंबर से Arc बनाने है, दोनों Arc एक दुसरे को यहाँ पर Cross हुए है, वहाँ पर Point लेना है, इससे जोडना है, जोडने के बाद यहाँ पर Line ड्रॉक करना है, उस Line ने Parpendicular को यहाँ पर Cross किया है, वहाँ पर Point लेना है, 5, हमें सब्तकोन निकालना है, जिसकी भुजा साथ होगी, तो 4 पॉइंट से हम Square निकाल सकते हैं, 5 पॉइंट से हम Pentagon निकाल सकते हैं, और 6 पॉइंट से Shotgun निकाल सकते हैं, हमें निकालना है Heftagon, यानि सब्तकोन, तो हमें 7 नमबर का Point यहाँ पर Draw करना है, उसके लिए हमें 4 और 5 उसके लिए हमें 4 और 5 इतना Radius Compass में लेना है, और 6 पॉइंट पर Compass का Steel वाला Point रखकर, यहाँ पर एक Arc बनाना है, Point लेना है, और इसे नाम देना है, 7, और इसे नाम भी देना है, O, क्योंकि यह हमारे Heftagon का Center Point हो गया, बच्चों, अब हमें इस 7 Point पर Compass का Steel वाला Point रखना है, और Compass में Distance लेना है, यह इतना, और यहाँ पर एक Circle निकालना है, इस प्रकार से, अब यह भी इतना Compass में Distance लेके, यहाँ पर हमें ऐसा Mark करती जाना है, और यह वाला जो Mark है, तो इस Perpendicular ने इस Circle को यहाँ पर Cross किया है, यहाँ पर ही आना चाहिए, ऐसा आने से आपका Equation हम Correct Solve कर रहे हैं, ऐसा इसका मतलब है, उसके बाद आगे के Mark करने हैं, और लास्ट वाला Mark यह पर आए, इन आर्क ने इस Circle को यहाँ पर Cross किया है, वहाँ पर Point लेना है, इस Point को नाम देना है, C, D, E, F और G, अब हमें PC Line को जोड़ना है, उसके बाद C, D, उसके बाद D को जोड़ना है, उसके बाद E, F, उसके बाद Y, G, और A, G, इस प्रकार से हमने इस Heptagon को Draw किया है, बच्चो आपको इसकी ज्यादा तर प्रैक्टिस करना है, इसकी साइट, इसकी भूजा को, उसके डिस्टन्स को चेंज करके बार बार इसका प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस ही आपको परिफिक बनाएगा, आज का ये Question आपके समझ में आया हो, वीडियो आपको अच्छा ल प्रैक्टिस हो ओतल ही आपके समझ में आया हो, वीडियो आपके समस हान कि कि के बनाएगर क्मेन, हमें आपके समस ही प्रैक्टिस Дൂग को बनाएगा। झाल